नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 17 जुलाई 2023। दक्षिण पश्चिम मानसून राजस्थान पर एक बार फिर से मेहरबान होने वाला है, जो कि 19-20 जुलाई से राजस्थान के कई भागों पर मूसलाधार बारिश का दौर देखा जाएगा। हालांकि मानसून सक्रिय है, केवल उत्तर पूर्व जिलों पर कहीं कहीं खंड तेज बारिश का दौर जारी है लगातार, जो कि 6 जुलाई से लगाकर अभी तक रुक रुक करके बारिश की गतियां हो रही हैं। लेकिन 20 जुलाई से लगभग संपूर्ण राजस्थान के क्षेत्रों पर फिर से एक्टिव होगा। 20 जुलाई से लगाकर 25 जुलाई के बीच में पश्चिमी जिलों पर जो जोधपुर संभाग के पश्चिमी भाग हैं, बाड़मेर के क्षेत्र हैं और जोधपुर के क्षेत्र हैं, कोचपाली के भाग हैं और बीकानेर संभाग के क्षेत्रों पर भी, यानी 20 जुलाई से लगाकर 25 जुलाई के बीच में कई क्षेत्रों पर मध्यम से लगाकर भारी से लगाकर एक दो जगहों पर अति भारी बारिश होने की संभावना है। 20 से लगाकर आगे 30 जुलाई तक लगातार राजस्थान के क्षेत्र पर मानसून एक्टिव रहेगा। अगले 24 घंटों की बात करें जोधपुर संभाग की, तो यहाँ पर जोधपुर संभाग के क्षेत्रों पर लगभग सत्तर परसेंट मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहेगा और 30 परसेंट जगहों पर मात्र कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। कुछ पाली के भाग हैं, कुछ सूर्य के क्षेत्रों पर मात्र 30 परसेंट जगहों पर कहीं कहीं अगले 24 घंटों के दौरान हल्की बारिश होने की प्रबल संभावना है। लेकिन कल 18 जुलाई दोपहर के बाद में बारिश की गतिविधियां जोधपुर संभाग के भागों पर भी बढ़ेगी। जो कुछ जोधपुर के क्षेत्र हैं, पाली के भाग हैं, छुटपुट जगहों पर बाड़मेर के क्षेत्रों पर भी 18 जुलाई के दोपहर के बाद में कहीं कहीं खंड बौछारें गिरने की संभावना है। लेकिन 19 और 20 जुलाई के दौरान जोधपुर संभाग के कई भागों पर हल्की से लगाकर खंड तेज बारिश होने की संभावना है। कोटा उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद के क्षेत्र हैं, बूंदी के क्षेत्र हैं। यहाँ पर सभी जिलों पर आज सुबह से ही काफ़ी जगहों पर घने बादल बने हुए हैं। कहीं कहीं सुबह भी बूंदाबांदी देखने को मिली है। कोटा संभाग के क्षेत्रों पर, कोटा के आसपास के भाग हैं, झालावाड़ के आसपास के भागों पर आज सत्रह जुलाई की सुबह कहीं कहीं हल्की बारिश दर्ज की गई है। कल भी यहाँ देखा जाए तो कहीं कहीं मध्यम से लगाकर खंड तेज बारिश हुई थी। आज सत्रह जुलाई है, सत्रह जुलाई को भी यहाँ पर कोटा संभाग के कुछ भागों पर कहीं कहीं खंड तेज बारिश होने की संभावना है। जो बूंदी के भाग हैं, कोटा हैं, झालावाड़ के आसपास के भागों पर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। उदयपुर संभाग के भागों पर भी आज 18 जुलाई को कहीं कहीं खंड तेज बारिश होने की संभावना है। 17 जुलाई को भी यहाँ कहीं कहीं तेज बारिश देखने को मिली है।
आज खासकर डूंगरपुर, बांसवाड़ा के क्षेत्र हैं, प्रतापगढ़ के आसपास के भाग हैं, चित्तौड़गढ़ के आसपास के भागों पर कहीं कहीं हल्की से लगाकर तेज खंड बारिश होने की संभावना है। लेकिन कल 18 जुलाई 19 जुलाई को देखा जाए तो उदयपुर संभाग के कई भागों पर बारिश का दौर बढ़ेगा। हालाँकि 20 जुलाई से लगाकर 25 जुलाई के बीच में यहाँ पर भी भारी से लगाकर एक दो जगहों पर अति भारी बारिश का दौर देखा जाएगा। अजमेर संभाग की बात करें, अजमेर संभाग के जिले हैं अजमेर है, नागौर है, भीलवाड़ा है, टोंक है, इन भागों पर भी आज यानी सत्रह जुलाई को खासकर टोंक के क्षेत्र हैं, भीलवाड़ा हैं और अजमेर के खासकर जो दक्षिणी भाग हैं, भीलवाड़ा के चटे हुए भाग हैं, पूर्वी भाग हैं, जो टोंक के चटे हुए भाग हैं, इन इलाकों पर देखा जाए कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज खंड बारिश तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर अगले 24 घंटों के दौरान देखने को मिलेगा। अजमेर संभाग के क्षेत्रों पर लगातार बारिश का दौर बढ़ेगा। कल 18 जुलाई 19 और 20 जुलाई के दौरान अजमेर संभाग के लगभग संपूर्ण जिलों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। आज सुबह देखा जाए तो कुछ टोंक के क्षेत्र हैं, भीलवाड़ा हैं और कुछ अजमेर के आसपास के भागों पर बादल बने हुए हैं। जयपुर भरतपुर संभाग की बात करें, यहाँ जयपुर संभाग के क्षेत्र पर भी कई इलाकों पर आज सुबह घने बादल बने हुए हैं और कहीं कहीं मध्यम दर्जे की बारिश भी हुई है। जो सीकर के क्षेत्र हैं, कुछ है जो कि झुंझुनू शुरू के आसपास के भागों पर कहीं कहीं मेघ गर्जना देखने को मिली है। आज दोपहर के बाद में जयपुर संभाग के क्षेत्र पर भी बारिश में बढ़ोतरी होगी, लेकिन 19 और 20 जुलाई को जयपुर संभाग के भागों पर कई क्षेत्रों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। भरतपुर के क्षेत्र हैं जो अलवर हैं, दौसा हैं और धौलपुर हैं, करौली हैं, सवाईमाधोपुर के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों पर भी आज 18 जुलाई को कई क्षेत्रों पर मेघ गर्जने के साथ कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। लेकिन कल 18 जुलाई, 19 और 20 जुलाई के दौरान यहाँ पर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखा जाएगा। लेकिन 20 से लगाकर 25 जुलाई के बीच में यहाँ पर भी कहीं कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। बीकानेर संभाग की बात करें जो गंगानगर के क्षेत्र हैं, हनुमानगढ़ हैं और बीकानेर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी आज लगभग सत्तर परसेंट मौसम शुष्क रहेगा और 30 परसेंट जगहों पर कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बीकानेर के उत्तरी भागों पर भी गंगानगर, हनुमानगढ़ के आसपास के एरिया हैं, इन इलाकों पर भी आज कहीं कहीं सुबह की टाइम कहीं कहीं बूंदाबांदी देखने को मिली है। आज दोपहर के बाद में बीकानेर के कई भागों पर मेघ गर्जना होने की संभावना है। लेकिन कल 18 जुलाई है, 18, 19 और 20 जुलाई के दौरान यहाँ पर कहीं कहीं खंड तेज बारिश होगी, लेकिन 20 जुलाई से लगाकर 25 जुलाई के बीच में बीकानेर के भागों पर भी कई क्षेत्रों पर कहीं कहीं भारी बारिश भी होने की संभावना है। खासकर 21-22 जुलाई के दौरान बीकानेर, गंगा गंगानगर, हनुमानगढ़ के जो पाकिस्तान के चट अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, पाकिस्तान के सटे हुए हैं, इन इलाकों पर देखा जाए कहीं कहीं एक दो जगह पर भारी से लगाकर अति भारी बारिश होने की संभावना है।
मानसून का दौर जुलाई के महीने यानी आज सत्रह जुलाई है, सत्रह जुलाई भी मानसून सक्रिय है, लेकिन 20 जुलाई से लगातार आगे 31 जुलाई तक देखा जाए तो लगातार राजस्थान के संपूर्ण भागों पर मानसून एक्टिव रहेगा। लगातार रुक रुक करके बारिश की गतिविधियाँ होती रहेगी। यहाँ पर देखा जाए तो जोधपुर और बीकानेर संभाग के भागों पर भी मानसून लगातार अब सक्रिय रहने की संभावना है 20 से लगाकर आगे यानी 31 जुलाई के बीच में। जय हिंद, जय राजस्थान।